भारत और मालदियूप का मुद्धा इस समय काफी गरम है सोसल मीडिया के विभिन प्लेटफॉर्म पर बायकॉट मालदियूप ट्रेंड कर रहा है मालदियूप की सरकार भी इस बात से चिंतित है कि कहीं भारत के लोग मालदियूप आना नाबंद कर दें इससे मालदियूप की एकनौमी को काफी बड़ा नुक्सान हो सकता है क्योंकि देश के बड़े बड़े दिग्जस मालदियूप पर कहर बनकर तूट रहे हैं और लक्षदियूप को काफी बड़े स्केल पर प्रमोट कर रहे हैं इसी को लेकर हाली में भारत के एक बड़े लीडर उमर अब्दुल्ला ने चोकाने वाला बेयान दिया है। असर गलत है। अची बात है कि मौल्डीव्स की हकूमत ने उन मिनिस्ट्रों को सस्पेंट किया और हिंदुस्तान के वजिर आजम से और हिंदुस्तान से माफी मांगी। वाजबाई साब ने कहा था कि हम दोस्त बदल सकते हैं पडोसी बदल नहीं सकते। हमने बार बार जोर बिगा है कि पडोसियों के साथ तालुका तालुकाथ जो है अच्छे रहने चाइए। जहां तक मौल्डीव्स किस मिल्क के साथ वाना पसंद करती हैज को मौल्डीव का अपना फैसला है। लेकिन जहां तक मौल्डीव्स के कुछ मिनिस्ट्रों ने हमारे मुजीर-आजम Springs आपके बारे में जो अलफाज इस्तिमाल किये वो सरसर गलत थे जो यहां से मुल्क से जो टूरिस्ट जाते हैं जो उनके बारे में कहा वो गलत है चीन के साथ आपके तालुका जैसे भी हो ठीक है लेकिन हमारे मतलब इस मुल्क के वजिर आजम यहां से जो टूरिस्ट जाते ह उनको इंसल्ट करना इसकी कोई जरूरत नहीं थी अच्छी बात है कि मौलडीव्स की हकूमत ने उन मिनिस्ट्रों को सस्पेंट किया और हिंदुस्तान के वजिर आजम से और हिंदुस्तान से माफी मांगी हम तो यहीं उमीद करेंगे कि परोसियों के साथ क्योंकि यह हो बुटान हो बंगला देश हो स्री लंका हो पाकिस्तान हो अफगानिस्तान हो यह हमारे हमसाही मुल्क हैं और हम चाहते हैं के तालुकात अच्छे रहें